और मेरा वास सर्वत्र है। I am the omnipresent, मैं सब जगह में मेरा वास है, फिर भी मैं इनके अंदर नहीं हूं, फिर भी अलग हूं। तो भगवान श्री कृष्ण परम शक्ति हैं, परम भगवान हैं। उनसे जो सब सृष्टि निकली है, हम सब जीवात्माएं निकली हैं और सर्वत्र उनकी शक्तियां हैं। मैटेरियल नेचर है, भौतिक शक्ति, भौतिक स्वभाव और आध्यात्मिक स्वभाव, मैटेरियल नेचर, उनकी शक्तियां हैं, एनर्जीज हैं, एक्सटर्नल पोटेंसीज, इटरनल पोटेंसीज, ये सर्वत्र व्याप्त है और सब जगह भगवान की प्रेजेंस है उनके माध्यम से। लेकिन वो अपनी परम स्थान पर है, परम भक्त, शुद्ध भक्तों के आगोश आलिंगन में है, उनके साथ रहते हैं। उनकी बहुत सिंपल, सुंदर, दिव्य लीलाएं हैं जिनको जानने के लिए हृदय का शुद्ध होना बहुत जरूरी है। अपने परम धाम में भी भगवान श्री कृष्ण परम वेश में, गोपाल स्वरूप में रहते हैं, ग्वाले के रूप में, और नित्य ही दिव्य गायों का गोचार, गायों को चराने जाते हैं सुंदर हरियाली में, हरे घास में, और ग्वालों के साथ में अपनी शुद्ध भक्तों के से घिरे हुए रहते हैं। तो परम परमेश्वर का रूप अचिंत्य रूप है, हमारी बुद्धि से परे है, इसलिए हम नहीं पहचान पाते। लेकिन श्रद्धावान लभते ज्ञान, श्रद्धा से हमको ये आत्मज्ञान प्राप्त होता है। आत्मज्ञान से भक्ति करने से भगवान की जानकारी होती है। विशेष रूप से भक्त्या माम अभिजानाति यावन्यश्चास्मि तत्वता ततो माम तत्वतो ज्ञात्वा विशते तदनंतरम। वही मेरे धाम का, धाम में प्रवेश करने का अधिकारी बनता है जो भक्ति करता है। भक्ति से मुझे पहचान सकता है, भक्ति से ही श्रद्धा उदय होती है। भगवान की सेवा करने से श्रद्धा उदय होती है, बिना सेवा श्रद्धा उदय नहीं होती। श्रद्धा के बिना भक्ति तो कैसे होगी? श्रद्धा के बिना भगवान से प्रेम कैसे होगा? न च मत्स्थानी भूतानि पश्य मे योगम ऐश्वरम भूत भृन्न च भूतस्थो मम आत्मा भूत भावना। ये तमाम सृष्टि में जितने भी अंश हैं ये सब मेरे से, मेरे अंश हैं। हम सब भगवान के छोटे छोटे अंश हैं। केशाग्रे शतभागस्य शतांश सादशात्मकः।
जीवा सूक्ष्म स्वरूप अयम संख्यातीतो ही चित्कणा। असंख्य चिदानंद कण, चित कणा यानी ये स्पिरिचुअल आत्माएँ, सच्चिदानंद आत्माएँ जो असंख्य में फैली हुई है, असंख्य आत्माएँ। भगवान कहते हैं कि ये जो है केश के आगे की नोक के दस हज़ार टुकड़े किए जाएँ, उनमें से एक टुकड़ा इतना सा स्वरूप आत्मा का है। जरा करके देखिए, आपके बाल की आगे की नोक के दस हज़ार टुकड़े कीजिए तो एक टुकड़ा उठाइए, उतना सा आपका स्वरूप है, उतना आत्मा का स्वरूप है जो इस शरीर में बद्ध है, शरीर में स्थिर है, जिसके कारण से ये शरीर है। ये आत्मा छोटा सा कण अगर निकल जाए शरीर से तो ये शरीर पड़ा रह जाता है, उसको मृत्यु कहते हैं डॉक्टर लोग कि मृत्यु हो गई भैया इसकी, मर गया, ले जाओ, अंत्येष्टि कर दो। वो कण था तब तक इसका हलन चलन थी, नाचता था, गाता था, शादी बारातों में, ब्याहों में नारेबाजी लगाता था, नेता बनता था, सभी कार्य करता था। इस आत्मा के, इस कण के कारण कण निकल गया। यह आत्मा, यह आपका स्वरूप है, जीवनो स्वरूप है नित्य कृष्ण दास। चैतन्य महाप्रभु जी कह रहे हैं कि ये जीव का, इस कण का स्वरूप जो है, असली स्वरूप कृष्ण का दास बना रहना है। ये इसकी स्थिति है, कृष्ण का दास। जब ये कृष्ण के दास दास दासित्वता को भूल जाता है, दासता को भूल जाता है, तब जाके ये दुखों में उतरता है, उस आनंद को छोड़ करके, उस परमानंद को छोड़ करके अपने स्वरूप को भूल जाता है कि मैं कौन हूँ और क्या मेरे कर्तव्य है। आप हम सबका भगवान श्री कृष्ण पिता है, वो गोविंद पिता है, वो नारायण पिता है, ओरिजिनल फादर है, आपका पिता है। बाकी तो ये शरीर के मिट्टी के पुतले के माता पिता, बहन भाई जन्म जन्म होते हैं। जितने जन्म आपके हुए हर बार हुए हैं, चाहे कुत्ते बिल्लियों में जन्म हुए हो या भेड़ बकरियों में हुए हो या नर बानरों में, जहाँ भी देव किन्नरों में आपके माता पिता होते हैं।
इस शरीर के माता पिता होते हैं। शरीर आत्मा के नहीं, आत्मा के पिता तो वासुदेव श्री कृष्ण है। तो उस असली पिता को भूल करके हम कैसे सुखी हो सकते हैं? नहीं, उनको प्रसन्न करके ही हम सुखी हो सकते हैं, उनकी ओर चल के ही हम सुखी हो सकते हैं, उनको पहचान के ही जीवन यापन करना चाहिए। ये अपना स्वरूप पहचानना है। जीवरो स्वरूप है नित्य कृष्ण दास। ये नहीं कलम दास थे आज नहीं रहेंगे, नहीं, नित्य सतत। ये भक्ति, भगवान की भक्ति की ओर पहला चरण है, कदम है, कदम बढ़ाना है कि भगवान को पहचान जाना और अपनी, अपने आप को पहचान जाना। यथा आकाश स्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो महान तथा सर्वाणी भूतानि मतस्थानि इत्युपधार। जैसे आकाश में वायु रहता है, आकाश यानी जहां पर भी आकाश है, स्पेस है, वहां पर वायु रहता है, वायु देवता, विंड। तो ये आकाश तो बहुत विस्तार में है, ये मेटेरियल वर्ल्ड का आकाश बहुत विस्तार में है, जिस आकाश में अनंत ब्रह्मांड है, विजिबल फॉर्म्स हैं, सृष्टि है भगवान की, ये आकाश के अंदर। आकाश भी सृष्टि का ही पार्ट है, लेकिन आकाश सूक्ष्म तत्व है, आंखों से नहीं दिखता, लेकिन स्थूल तत्व इसके अंदर लटके हुए हैं। भगवान कहते हैं जैसे आकाश में वायु रहती है, अग्नि रहती है, जल रहता है, अर्थ पृथ्वी रहती है, आकाश में तो ये दूसरे चार तत्व विराजमान है। कहिए कि 24 तत्व आकाश में ही विराजमान है, लग तो ऐसा ही रहा है। भगवान कहते हैं जैसे आकाश में वायु रहती है, ऐसे ये तमाम अनंत ब्रह्मांड, वैकुंठ जगत, आध्यात्मिक जगत और भौतिक जगत, तमाम अनंत, ये मेरे अंदर है।
ये मेरे अंदर विराजमान है, मेरे अंदर रेस्ट कर रहा है तमाम। यथा यथा आकाश स्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो महान तथा सर्वाणी भूतानि मतस्थानी उपधार्य। ठीक उसी प्रकार से ये तमाम ब्रह्मांड इंक्लूड आकाश, include spiritual world, include spiritual planets are within me. इसको जानने के लिए थोड़ा सा फिर से बता, बताता हूं आपको, क्योंकि ये तमाम भौतिक संसार और आध्यात्मिक संसार ये सभी भगवान के परम धाम से प्रकाशित जो अनंत सूर्यों जैसा प्रकाश है, जिसको ब्रह्म ज्योति नाम से कहा है, ये ब्रह्म ज्योति के अंदर स्थित है। ब्रह्म ज्योति के अंदर वन फोर्थ हिस्से में ये अनंत ब्रह्मांड भौतिक ब्रह्मांड है और थ्री फोर्थ हिस्से में स्पिरिचुअल धाम है। ब्रह्म ज्योति में जैसे आकाश में एक, एक दिशा में कुछ बादल खड़े हो जाएं, ऐसे ही एक कॉर्नर में, ब्रह्म ज्योति के एक कॉर्नर में ये मैटेरियल वर्ल्ड भी है, थ्री फोर्थ कॉर्नर में स्पिरिचुअल वर्ल्ड है। ब्रह्म ज्योति क्या है? भगवान के धाम से निष्कासित एक प्रकाश है। इसलिए भगवान ने कहा है, ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठाम अमृतस्य व्ययस्य च शाश्वतस्य च धर्मस्य सुखस्य एकांतिकस्य च। ये ब्रह्म ज्योति का जो शाश्वत है, अजर अमर है, आनंद स्वरूपा है, धर्म स्वरूपा है, I am the base of this Brahma Jyoti, इसका आधार मैं हूं। कृष्ण भगवान कहते हैं कि इस ब्रह्म ज्योति का आधार मैं हूं। ये ब्रह्म ज्योति में सब है, तो भगवान की, भगवान का प्रकाश है ये ब्रह्म ज्योति, तो प्रकाश में सब है। ऐसे ही जैसे कोई देश का प्रेसिडेंट कहे कि ये तमाम सिटीजन्स मेरे अंदर वास करते हैं, तो इसका मतलब ये तो नहीं कह रहा कि वो उसके शरीर के अंदर सब लोग नहीं, मेरे देश में वास करते हैं, ये देश का राजा मैं हूं, ये मेरा देश का विस्तार है, इसमें ये सब घर बने हुए हैं, प्राणीजन रह रहे हैं, ये मेरे अंदर ही रह रहे हैं, मेरे घर के अंदर रह रहे हैं, मेरे देश के अंदर रह रहे हैं, मेरे अंदर रह रहे हैं, ये सबका मेरे हृदय में वास है। मैं इनको पहचानता हूं, जानता हूं कौन कौन सिटीजन कहां कहां है, कौन कौन अफसर कहां कहां है। मैं इस देश का राजा हूं, प्रेसिडेंट हूं। भगवान उसी प्रकार से कह रहे हैं कि सारे अनंत सृष्टि मेरे अंदर है, ऐसे ही जैसे आकाश के अंदर वायु सब जगह विद्यमान होता है। इसके आगे के श्लोकों में जब हम चलते हैं तो इसका ज्यादा स्पष्टता से पता चलता है। भगवान कह रहे हैं कि सर्वभूतानि कौन्तेय प्रकृति यान्ति मामिका मामिकाम कल्पक्षय पुनस्तानि कल्पादो विसृजाम्यहम्। सर्वभूतानि कौन्तेय प्रकृति यान्ति मामिका कल्पक्षय पुनस्तानि कल्पादो विसृजाम्यहम्। कल्प यहां पर कहा है प्रलय का, महाप्रलय का जब कल्प आता है तो तमाम ब्रह्मांड, भगवान कहते हैं कि ये मेरी प्रकृति को प्राप्त हो जाते हैं। भगवान की प्रकृति क्या है, भगवान का स्वभाव क्या है? प्रकृति यानी स्वभाव। भगवान का स्वभाव क्या है? स्पिरिचुअल, आध्यात्मिक स्वभाव। तो महाप्रलय में जब ये अनंत ब्रह्मांड चले जाते हैं, अति सूक्ष्म रूप में ये अपनी मूल प्रकृति में चले जाते हैं, और मूल प्रकृति स्पिरिचुअल है, आध्यात्मिक है, शाश्वत है, जिसमें कभी बदलाव नहीं आता। भौतिक प्रकृति में बदलाव आता है, भौतिक स्वभाव में बदलाव है, आध्यात्मिक स्वभाव में बदलाव नहीं है, वो स्पिरिचुअल नेचर है। भगवान कहते हैं कि मेरी प्रकृति को ये सारे महाप्रलय में सब मेरी प्रकृति को प्राप्त हो जाते हैं। यानी भगवान कह रहे हैं कि स्पिरिचुअल नेचर को प्राप्त हो जाते हैं, आध्यात्मिक स्वभाव को प्राप्त हो जाते हैं, उपलब्ध हो जाते हैं। महामहाप्रलय में सारे भौतिक तत्व भी, ये सब आत्माएं भी, सारी अनंत आत्माएं महाविष्णु के गर्भ में चली जाती हैं, वहां ही उनको स्पिरिचुअल स्वभाव मिल जाता है कि भगवान के पेट में है महाप्रलय के समय। कल्प क्षय पुनस्तानी कल्पादो विसृजाम्यहम। और जब कल्प खत्म होता है, वो प्रलय का प्रलय काल जब खत्म हो जाता है, तब वापिस मैं पुनः सृष्टि करता हूं। तो यहां पर मैं आपको प्रलय और सृजन का थोड़ा सा अनुभव देता हूं। प्रलय क्या है और सृष्टि क्या है?
मूल प्रकृति को भगवान क्षुधित करते हैं, यानी विकार युक्त करते हैं, तो उसमें से सबसे पहले अहंकार प्रकट होता है। ये संसार नहीं होता, ये अनंत ब्रह्मांड नहीं होते, ब्रह्मा विष्णु महेश भी नहीं होते। भगवान श्री कृष्ण गीता में आगे चलकर कहेंगे इस बात को कि जब मैं इस मूल प्रकृति को गर्भवती करता हूं, विकार युक्त करता हूं, तब इसमें से अहंकार पहले प्रकट होता है। ये अहंकार तीन जगह विभाजित होता है, जिनसे इसका नाम तीन तरह से जाना जाता है: तमोगुणी अहंकार, रजोगुणी अहंकार, सतोगुणी अहंकार। अहंकार में विकार हो जाने से ये तीन जगह डिवाइड हो जाता है, तमोगुणी, सतोगुणी, रजोगुणी। तमोगुणी अहंकार से निकलते हैं पंच महाभूत, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश। रजोगुणी अहंकार से निकलती हैं इंद्रियां, दसों इंद्रियां जो हमारे शरीर में हैं, तमाम ब्रह्मांडों में हैं। ये कॉस्मोस लेवल पर बातें हैं। ये रजोगुणी अहंकार से प्रकट होती हैं हमारी दसों इंद्रियां और बुद्धि। सतोगुणी स्वभाव अहंकार से प्रकट होता है मन। इस प्रकार से ये मूल अहंकार जो प्रथम निकला है मूल प्रकृति से, ये 24 तत्वों में विभाजित होता है। 24 तत्वों में हमारी 10 इंद्रियां हैं और 5 ज्ञानेंद्रियां, 5 कर्मेंद्रियां, 10 इंद्रियां हो गई। 5 ज्ञानेंद्रियों के अधिष्ठात्री देवता हैं, रस, रूप, गंध इत्यादि 15। अहंकार, मन, बुद्धि है 15 और 3 18। और पंच महाभूत 18 और 5 23। और 24वें नंबर पर है स्वभाव, नेचर, मूल नेचर, मूल प्रकृति, मूल नेचर, ओरिजिनल नेचर। ये 24 तत्व मिलके ये संसार को विजिबल बनाते हैं, दृश्य जगत बनाते हैं, दृश्यवान बनाते हैं, तो हमको दिखाई देने लगते हैं अपने शरीर भी, ये सूर्य, चांद, तारे भी, जल, समुद्र इत्यादि विजिबल होते हैं। ये यूनिवर्स विजिबल होता है चौबीस तत्वों की मिलन से। ये सब उस मूल अहंकार से प्रकट होते हैं। सृष्टि इस प्रकार से नीचे उतरती है। आकाश विकारयुक्त होता है तो वायु रूप में परिणित होता है, वायु विकार युक्त होती है तो अग्नि रूप में परिणित होती है, अग्नि में विकार आता है तो जल रूप से परिणित होती है, और जल में विकार आता है तो पृथ्वी रूप से परिणित होता है, बदलता है।
Atlantic Farm Cash and Carry Grand.